हलो फ्रेंड्स आम अप्रती वेलकम बेक टू आर चैनल प्लांट से स्पेस आज हम आप से कुछ ऐसे पौधों के बारे में बात करेंगे जो की बिना सीजन के ही काफी अच्छी ग्रोध कर रहे हैं और उसमें फूल भी आ रहे हैं तो कमेंट बॉक्स में काफी सारे क्वेशन आते हैं जैसे हम कोई प्लांट शेयर करते हैं उसकी फ्लावरिंग शेयर करते हैं तब काफी सारे क्वेशन आ जाते हैं कि क्या ये पौधा अब हम ग्रोध कर सकते हैं जैसे की जीनिया को लेकर काफी जादे क्वेशन आते हैं तो अगर वैसे जीनिया को समर फ्लावरिंग प्लाइंट है तो आप से फ्रवर ऐ से जोकर सकते हैं legit और यहां में गरमी वसे नवंबर उसकी फ्लावरिंग चाहिए अगर आप नए पौधे तयार करने होंगे क्योंकि आप आज नर्ट से होंगे में आißt तो आप सीट से आसानी से उनको ग्रोव कर सकते हैं और गर्मियों के अलावा भी जैसे शुरू सर्दियों में जब विंटर स्टार्ट होता है तब उसकी प्लाविंगा पा सकते हैं अब हमने जिए तो अब आप आप अपसे शेयर करना था यह कुछ प्लांट है जैसे कि फॉस्ट फ्लांट है यह कैनफ जो कि लास्ट है हमने शेयर किया था कैसे हमें पौधा मिला था और कैसे इसके सीट्स भी हमने कलक्ट किये थे तो दोनों वीडियो आपको जब यह ब्हुदा जमीन में होता है तो जादा गरोध करता है और पॉड में ठोड़ी कम गरोध कर पाता है लेकिन अरे तर्द म स्ट्रिप्लाइन प्लांट यह था। तुर्ड प्लांट भी टिथो siniा का है जिसको बटरफ्लाय मैंग profitability कहा जाता है क्वह उतों को साबिया सो और आप देखिए इस पे फूल भी खिल चुका रहा है तो हमें यह लगा नहीं था कि यह ग्रोध कर पाएगा तो हमने इसको उठाकर छोटी-छोटी पॉलोथिन्स में लगा दिया था क्योंकि ऐसा लगा नहीं था कि यह ग्रोध कर लेगा और कैनफ प्लांट भी जो हमारे प सीजन मिलती है और काफी दिन तक मिलती रहती है और जैसे सर्दियां आती है फिर प्लांट ग्रोध नहीं करता है उस पर फ्लावरिंग भी बंद हो जाती है लेकिन जब यह पॉदा तयार हो गया क्योंकि सीजन जा चुका था फिर भी हमने इसका सीट ग्रोग किया था तो फ फिर यह अपने आप ग्रो हो गया तो इसको भी हमने उठा करके पेका नहीं नहीं उखाड के पेका इसको हमने एक चोटी सी पॉलेथिन में लगा दिया फटिलाइजर एड कर दिया था फिर इसमें थोड़ी भाइट लीप्स भी हो गई थी उसके लिए हमने इस प्रेकिया ह आपको डेस क्रिप्शन बॉक्स में तो आपको काफ़ी हम लेगी तो देंगी सेट फूल खिलने लगा है कलिया आने लगी है और फूल बहुत दिन तक रहता है टिपोनिया का और कैनफ प्लांट भी बहुत अची प्लाविंग कर रहा है साइज में भी छोटा नहीं हुआ है जो इसका फूल है तो हमने इसकी देखभाल बहुत खास नहीं की है ये एक छोटी सी पॉलेथिन में लगा हुआ है ड्रेनेज होल के लिए हमने इसमें नीचे कट लगा दिये थे और रूट्स आप देख सकते हैं कितनी अच्छी इसमें बन चुकी है तो अगर आप सीजन में प्लान ग्रो करना भूल जाते हैं तो उसमें परिशान होने की जरूरत नहीं है आप बिना सीजन के भी प्लान ग्रो कर सकते हैं और बहुत अच्छी प्लावरिंग पास सकते हैं तो ये भी छोटी पॉलिथिन में है इसमें भी ड्रेनेज होल के लिए हमने कट लगा दिया है और वही पॉटे मिक्स जो कि हम हर प्लांट के लिए यूज करते हैं 60% नॉर्मल गार्डन सॉयल जो कि सैंडी सॉयल होनी चाहिए और 40% कावडंग का मिक्शर है तो इसमें ही प्लांट बहुत अच्छे से ग्रोध कर रहे हैं और देखिए ये फूल अब जढ़ने भी लगा है क्योंकि काफी पुराना होने लगा है ये तो धीरे धीरे इसकी और भी कलिया आएंगी हम इन पे सीट्स नहीं बनाएंगे क्योंकि गर्मियों वाले प्लांट मे अगर आपके पास जगे भी नहीं है तो भी आप इसको ग्रो कर सकते हैं फटिलाइजर हमने कोई नहीं दिया है पॉड्डिंग मिक्स में जो था वस वही तेयार किया है हलकी नमी बना कर रखते हैं प्लांट में पानी देते हैं बस इतनी ही क्यैर करते हैं और बिना सीजन के भी हम इतने अच्छे फूल पा रहे हैं कोई क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिए थेंक यू